Hello friends, welcome back to our YouTube channel. कुछ स्टूडेंट्स का कहना था कि बिल्कुल exact sir clear cut off बता दीजिए ताकि हमारा इंटरव्यू प्रिपरेशन क्लियर हो जाए, और कुछ स्टूडेंट्स के मैसेजेज इंस्टाग्राम, फेसबुक और मेल पर भी आए थे, तो उसके बिहाफ पे मैं अब सबका तो नहीं बना सकता हूँ चूँकि कैटेगराइज वे में जाता है कट ऑफ। पीडब्ल्यूडी का अलग जाएगा, आवास विकास परिषद का अलग जाएगा, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट का अलग जाएगा। इसके अलावा जो इन तीन की ये बहुतायत में सीटें हैं, इसके अलावा जो सीटें हैं उनकी संख्या दस, बारह, पंद्रह, दो, चार, पाँच है, तो उनका भी कट ऑफ अलग ही जाएगा। तो सबके लिए अलग अलग सिचुएशन है, लेकिन एक मिनिमम मार्क्स पता होना चाहिए कि अगर हम जनरल कैटेगरी के मेरे नंबर चार सौ अड़तालीस आ रहे हैं तो सर हमें इंटरव्यू की डायरेक्शन में देखना चाहिए या निराश होकर कुछ और ज्वाइन करना चाहिए या और प्रिपरेशन में मेहनत करनी चाहिए। ऐसे सवाल रहते हैं और उनके उत्तर भी हम दे रहे हैं आपको अपने लेवल पे। अपने लेवल का मतलब होता है मेरा पॉइंट ऑफ व्यू, वो गलत और सही हो सकता है, निर्भर करता है, लेकिन मुझे लगता है कि आवाज़ से भी पता चल जाता है और जो उसका बैकग्राउंड होता है कि वो क्या करता चला आ रहा है, उसके क्या नतीजे निकल रहे हैं, उससे भी पता चल जाता है। तो अपनी श्रद्धा अनुसार महसूस करिएगा। अगर कोई चीज़ आपको गलत लगती है तो उसको गलत मानिए, अपने इंस्टिंक्ट पर भी भरोसा रखिए। मैं ये नहीं कहता हूँ कि अपने इंस्टिंक्ट को गलत कर लीजिए, एक अनुमान ही होता है, अनुभव के आधार पर इंसान देता है, बाकी तो सब चीज़ें आपको पता ही है कैसे चल रही हैं। फिलहाल हमने जो कट ऑफ बनाया है यहाँ पे ई डब्ल्यू एस नहीं है, that is O B C. ये कट ऑफ फाइनल वाला है और ये कट ऑफ इधर है, ये आपको मिलेगा भी नहीं जब फाइनल लिस्ट आएगी, तो इस पर तो आप कुछ कर नहीं सकते हैं। इस पर आप एक प्रश्न कर सकते हैं कि ये बताए थे, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और उससे मैच करा सकते हैं। सामने वाले की प्रेडिक्टेबिलिटी पे एक आपको वो भी मिलेगी कि हाँ प्रेडिक्टेबिलिटी अगर पाँच नंबर के इधर उधर जाती है तो ठीक लगता है, अगर वो पंद्रह नंबर बीस नंबर के इधर उधर जाती है तो फिर वो प्रेडिक्टेबिलिटी नहीं है, बैठ के एक तरीके का टाइम पास करना ही है सामने वाले का, ये भी कहा जा सकता है। फिलहाल यहाँ पे हमने कई लोगों के मार्क्स पता किए हैं, कम से कम छत्तीस लोगों के तो मार्क्स पता ही किए हैं, उसके बेसिस पे हमने ये चीज़ें बनाई हैं। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने योग्य है, जो वो मैंने ये, चूँकि इसमें आपको ये नहीं पता है कि कितनी सीटें एससी की हैं, कितनी ओबीसी की हैं, कितनी एसटी की हैं, तो एक जो अनुमानता होता है कि इतनी इतनी रेशियो रहता ही है, उस हिसाब से बनाया है। एससी की सीटें बहुत कम रहती हैं, तो हमने एससी को कट ऑफ चार सौ पैंसठ रखा है मतलब इंटरव्यू के लिए, और फाइनल पाँच सौ तीस हमने ओबीसी से ऊपर रखा है, ओबीसी से ऊपर रखा है क्योंकि नंबर ऑफ सीट्स की वजह से रखा है। फीमेल चार सौ पैंतीस और पाँच सौ रखा है। इतना याद रखिएगा कि फीमेल को लेके हाई कोर्ट ने एक डिसीजन दिया है फीमेल को लेके, वो ये था कि बीस प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण दिया जाएगा। क्षैतिज आरक्षण का मतलब ये होता है कि जो इंसान जनरल में काउंट हो गया वो अपनी श्रेणी में भी काउंट किया जाएगा। ये नहीं कि जनरल में सारी गर्ल्स हो गई उसके बाद गर्ल्स कोटे के थ्रू गर्ल्स की जा रही हैं, वो उसमें काउंट हो जाएगा, उतना परसेंटेज या उतना नंबर ऑफ स्टूडेंट्स घटता चला जाएगा। वही बात इसमें कही गई, अगर आप कायदे से पढ़ें तो यही कहा गया कि जिस श्रेणी में कोटा पूरा नहीं होगा उसमें उस कोटे की सफल महिला को ही स्थान मिलेगा। उस श्रेणी से महिला को चयनित करने के लिए नीचे से चयनित पुरुष को बाहर कर दिया जाएगा, और यदि मेरिट में महिला सफल घोषित होती है तो उसे अपनी श्रेणी के बीस फीसदी कोटे में ही गिना जाएगा, सामान्य में हो या आरक्षित वर्ग में हो। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसलिए इसको ध्यान में रखा जाए। इलाहाबाद हाई कोर्ट का है, दो हज़ार बीस के आसपास का ये अखबार की एक कटिंग है, उसको हमने यहाँ पे लगाया।
अच्छा, एक चीज़ और ध्यान देने योग्य है, जैसे आवास विकास परिषद और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की सीट्स हैं, छिहत्तर है, उनचास हैं, जाहिर सी बात इनसे संख्या काफ़ी ज़्यादा है, दोनों को अगर मिला दो तो एक तरीके से एक सौ पच्चीस के आसपास निकलेंगी जाके। तो एक सौ पच्चीस सीटों के लिए इसको हम कॉमन वे में अगर देखें तो ये कट ऑफ पंद्रह पंद्रह नंबर पीछे जाएगा। चार सौ साठ अगर किसी के जनरल में हो तो कतई निराश ना हो, हम तो कहते हैं जिसके चार सौ पचास भी हैं वो भी निराश ना हो, उसको भी इंटरव्यू कॉल आने की संभावना है, लेकिन गारंटी नहीं दे सकते, समझ रहे हैं ना। तो चीज़ें वैसे होती हैं, ये चीज़ें तो छिपी हुई चीज़ें हैं। और ई डब्ल्यू एस में दस नंबर का फ़र्क और ई डब्ल्यू एस से ओ बी सी में दस नंबर का फ़र्क रहेगा। ये अपनी पर्सनल हमने बात बताई है। बाकी आपके नंबर अगर ओ बी सी में है, चार सौ चालीस हैं, चार सौ तीस हैं, तो भी निराश नहीं होना है, अपने आप को जगा के रखना है, जो गलतियां की हैं उनको बेटर वर्जन में तैयारी करते रहना है। जब आप फ्लो में रहेंगे, चीज़ों से जुड़े रहेंगे तो इंटरव्यू कॉल आती है तो प्रेशर में नहीं रहेंगे। अगर मैं अपनी बात बताऊं तो, अ, अपनी पर्सनल फीलिंग बताऊं तो इंटरव्यू में आपको जब अच्छे मार्क्स लाने हैं तो उसके लिए आप एक सब्जेक्ट आज से ही एक सब्जेक्ट के लिए आधे से पौन घंटा देना शुरू कर दीजिए। कोई एक सब्जेक्ट पकड़ लीजिए, आपको बता रहे हैं वो फुल मौका देते हैं इंटरव्यू में, फुल मौका। आप कोई एक सब्जेक्ट हमें चैलेंजिंग में दीजिए, उनका मन होता है आपसे बीस, बीस मिनट बात करने का मन होता है, पंद्रह मिनट बात करने का मन होता है, तो वो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। आप वहाँ बैकएंड माइंड से ना जाइए, ना ये सोच के जाइए कि आपको वो हिंदू मुस्लिम दंगे पे प्रश्न करते ही चले जाएंगे या आप आपको नेता के रूप में देखने लगेंगे, आपका भाषण सुनने लगेंगे। वो फैक्चुअल बातें आपसे सुनना चाहते हैं, आपसे बहुत बहुत डिप्लोमेटिक आंसर चाहते हैं, ये रियलिटी है। उनको बहुत सधे हुए उत्तर चाहिए और आप एलिजिबिलिटी दिखाइए कि you, you have the eligibility to become assistant engineer. ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो एक सब्जेक्ट पकड़ लीजिए, सर्वेइंग, हाईवे, जियोटेक, किसी को भी डीप लेवल पे पढ़िए, उसकी इमेजेज को देखिए, उसकी वीडियोज को देखिए कि कहाँ पे ये मिक्सर मशीन है, ऐसे चीज़ें कन्वर्ट हो जाती हैं, ये वाली पाइल का असली रूप क्या है, प्रैक्टिकली ये पाइल होती कैसी है, ये फाउंडेशन कैसा होता है, प्रैक्टिकली में एक्टिव प्रेशर पैसिव प्रेशर कैसे लगता है, कैसे कहाँ पे हम चढ़ाई पे चढ़ते हैं वहाँ पे दीवार गिरती है या पहाड़ गिरता है तो कौन सी घटनाएं होती हैं। वो कॉन्फिडेंस लेवल जो होता है ना, वो आपके नंबर पैंसठ, सत्तर, बहत्तर तक ले जाता है। तो जिन लोगों के मार्क्स कम हैं उनके लिए इंटरव्यू मार्क्स आप ये समझ लीजिए जड़ी बूटी है, और जिनके मार्क्स ज़्यादा हैं ऑलरेडी उनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है। इस बार मैं बता दे रहा हूँ पी डब्ल्यू में हाई कट ऑफ बहुत हाई जाएगा, मतलब जो अपर कट ऑफ है वो बहुत जाएगा, एक से पुरोधा बैठे हैं इस बार, क्योंकि सब जीवन में एक्सपीरियंस लेते रहते हैं। कई कई इसमें बहुत से लोग नौकरी करने वाले भी बैठे हैं, उनकी ज़िंदगी में जो आता है उन्हें लगता है मैं स्टेट में घूम लूँगा, मैं सेंटर में नहीं घूम पाऊँगा, मैं स्टेट स्टेट टू स्टेट नहीं घूम पाऊँगा, मैं डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट घूम लूँगा। Transfer is a biggest problem in the life of a officer, I think.
और कुछ चीज़ें हैं जो मोटिवेशनल हैं, जिनके मार्क्स कम हैं उनके लिए है। जैसे एक स्टूडेंट है जिसके, जिसकी ये ओ एम आर है, फर्स्ट पेपर में गड़बड़ कर गई थी, और स्टूडेंट क्या है, he is officer also, government officer है, और उसकी स्थिति ये थी कि इसमें उसके अठहत्तर ही गोले भर पाए थे, छीन ली गई थी। He tried his best to convince कि क्वेश्चन हो चुके हैं, मुझे मतलब समय की अभाव हुआ, बट they did not, वो राज़ी नहीं हुए और नाराज़गी भी जाहिर की। तो उसने मुझे कॉल किया और मैंने कुछ नहीं सुना। मैंने ये कहा कि जो भी तुम्हारे साथ हुआ हो मुझे नहीं पता है, वो परेशान था। मैंने कहा जो भी हुआ हो सबका बदला यही है कि नेक्स्ट जो पेपर है तुम उसमें जाके अपना बेस्ट दो, फिर उसके बाद हमको कॉल करके बताना। ये जो बीच में गैप होता उसने कॉल किया। मैंने अपनी तरफ से अंदाज़ लिया था कि कोई आदमी अगर इतनी बुरी तरह से परेशान है तो उसके साथ यही दो चार संभावनाएं हो सकती हैं। तो मैंने कहा कुछ भी बुरा हुआ होगा तभी तुम परेशान हो, तुम फिलहाल पूरी एनर्जी लगा दो और मुझे उसके बाद बताना, क्योंकि अभी मैंने तुम्हें कन्विंस किया तुम वो पेपर भी ख़राब करके ही आ जाओगे। अपनी सारी गुस्सा यूटिलाइज करके उसमें लगा दो जाकर। और रियलिटी ये हुई कि इधर अठहत्तर में नौ गलत, तो उनहत्तर सही। अब उनहत्तर के मार्क्स अगर आप जोड़ें तो तीन नंबर सत्ताईस, तीन छक्का अठारह, दो बीस, दो सौ सात, नौ घटा दो तो एक सौ अट्ठानवे आ गए। और सेकेंड पेपर में उसने वन ट्वेंटी फाइव में वन ट्वेंटी फाइव भर दिए, और रियलिटी ये है कि उसके वन हंड्रेड एंड एट सही है और सत्रह गलत। तो यहाँ पर अगर जोड़ो तो तीन का गुणा करो, तीन अट्ठे चौबीस और जीरो, तीन एकम तीन, तीन अट्ठे चौबीस तो दो यहाँ आ जाएगा ना, तीन एकम तीन, तीन सौ चौबीस हुए, तीन सौ चौबीस में सत्रह जाएंगे तीन सौ सात, एक सौ अट्ठानवे और तीन सौ सात जोड़ो, that number आठ सात पंद्रह नौ तीन एक चार, सही है, आठ सात पंद्रह नौ एक दस तीन एक चार, तीन एक चार एक पाँच, पाँच सौ पाँच नंबर बन रहे हैं, तीन सौ सात एक सौ अट्ठानवे, हाँ पाँच सौ पाँच number. And he was saying कि मेरे फोर नाइन्टी के अराउंड बन रहे हैं। अब आप बताइए कि किसी के साथ ऐसी घटना हो जाए, है जी capability to do such thing, हाँ यस, किसी के साथ हो तो, और वो उसकी प्रिपरेशन लेवल इतनी हाई हो कि वो आंसू ना कन्वर्ट हो जाते हैं उस मेहनत में। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ, एक और केस है मेरे पास जो पेपर देने नहीं जा रहा था, उसके पॉलीटेक्निक लेक्चरर में सिलेक्शन नहीं हुआ, इंटरव्यू कॉल भी नहीं आई। उसके UPPSC AE में नंबर थे, कितने नंबर थे, six hundred something, I think six hundred ten, ten के आसपास। तो वो ऑलरेडी निराश था कि सिक्स टेन तो कभी जाएगी नहीं सर, कट ऑफ जनरल है। और उसके दो हज़ार उन्नीस में तीन सौ उनसठ नंबर थे पेपर में, उसमें भी उसका नहीं हुआ था। तो ये बात की कुछ प्राइवेट वगैरह कुछ कर लेते हैं, अब मुझे इस डायरेक्शन में पेपर देने जाओ और करके आओ, लेकिन बस एक सोल्यूशन मान लो तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा। जो तुम्हें आता है वो करना, जो तुम्हें नहीं आता है वो छोड़ देना, जिसमें अगर तीस प्रतिशत भी डाउट है तो छोड़ देना, पाँच दस प्रतिशत है तो एक बार कर सकते हो, छोड़ देना, पेपर छोड़ के आओ, केवल वो करके आओ जो तुम्हें आता है, और ये मान के आओ कि तुम्हारा नहीं होना। अब नतीजा देखिए, हिंदी में उसने मयंक वाला क्वेश्चन छोड़ा, I know him individually, Mayank का क्वेश्चन छोड़ा, प्रव्रजित वाला क्वेश्चन छोड़ा, तेईस क्वेश्चन किए, बाईस सही एक गलत। जीएस में उसने ट्वेल्व क्वेश्चन किए, ग्यारह सही एक गलत, ग्यारह सही एक गलत, तो इधर ग्यारह लिख देते हैं, ग्यारह सही एक गलत। जीएस फर्स्ट पेपर में उसने ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन छोड़े, पचहत्तर क्वेश्चन किए, इकहत्तर सही चार गलत।
उसने जी एस टू में सेवेंटी थ्री क्वेश्चन किए, तीन गलत सत्तर सही। अब मार्क्स जोड़ते हैं, बाईस ग्यारह इकहत्तर सत्तर, अगर इनको टोटल करो तो ये होगा तैंतीस और सत्तर दूनी एक सौ चालीस, एक सौ इकतालीस और तैंतीस जोड़ोगे आप, एक सौ इकतालीस और तैंतीस, एक सौ सत्तर, एक सौ चौहत्तर, एक सौ चौहत्तर हो गए। इधर चार तीन सात दो नौ, एक बटे तीन करोगे नौ का तो तीन आएगा। एक सौ चौहत्तर में से तीन घटा दो, एक सौ चौहत्तर में से तीन घटा देते हैं तो बचेंगे एक सौ इकहत्तर। एक सौ इकहत्तर क्वेश्चन के मार्क्स जोड़ो, एक सौ इकहत्तर क्वेश्चन के मार्क्स जोड़ो, तीन एकम तीन, तीन सत्ते इक्कीस, तीन एकम तीन, तीन दो पाँच, पाँच सौ तेरह number. And he was going to quit the exam. तो मैं कुछ बातें इसलिए ये कहता हूँ कि इनसे लर्न किया जा सकता है कि क्या भी हो जाए लाइफ में, we have not to say quit, don't quit, just fight with the reality. कभी भी कुछ भी हो सकता है, निर्भर करता है कि हमारी अप्रोच और उसके प्रति नज़रिया कैसा है। कब हम सफल होने की ताकत से जाना चाहते हैं, कब कब हम संयम की ताकत से जाना चाहते हैं। कंट्रोल, ऑब्जर्वेशन और ज़रूरी नंबर लाने का भी पता होना चाहिए। ये नहीं कि सरल है पेपर सब आ जाएंगे हमसे लड़ने, नहीं, पेपर कितना भी सरल है, कंट्रोल पर्सन जो है सही करना जानता है, रुकना जानता है, छोड़ना जानता है, दूसरों की कमियां जानता है, चीज़ें आगे कैसे बढ़ी जाती हैं। अगर किसी दौड़ में आपको शामिल होना है, आपके पैर में ऐसे जूते पहना दिए जाए जो आपको दौड़ने ही ना दें, तो क्या मतलब है उसका। खैर, ये सब बातें हैं। अपनी तैयारी करते रहिए और पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ रहिए, फैक्चुअल चीज़ों को स्वीकार करने की क्षमता भी रखिए। Thanks for watching.